नमस्कार दोस्तों, ज्ञान विज्ञान के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, जितने भी विकलांगजन भाई हैं, जो भी इस चैनल पर नया आया है तो सबसे पहले चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ठीक है। अगर आप एक दिव्यांगजन हैं और हमारी इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को, को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि हमारा ये जो चैनल है ये दिव्यांगों जनों को हर चीज़ में लाभ पहुँचाने का उद्देश्य रखता है, ठीक है। जो कोई भी जानकारी हो दिव्यांगजनों से संबंधित इस चैनल के माध्यम से आपको दी जाती है, चाहे वो किसी भी तरह की योजनाओं से रिलेटेड हो, पेंशन से रिलेटेड हो या तमाम तरह की कोई भी जानकारी हो, इस चैनल के माध्यम से आपको जरूर दी जाती है। तो आपका एक फ़र्ज़ है, एक कर्तव्य है कि इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपके हितों के लिए ही ये चैनल बनाया गया है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, आज की हम इस वीडियो में बात करना चाहेंगे कि विकलांगजन और दिव्यांगजन, ठीक है। देखिए दो नाम आपने सुने होंगे, एक विकलांग और एक दिव्यांग, ठीक है। कोई जो है, वैसे तो आमतौर पर किसी लोग को, किसी को भी दिव्यांग या विकलांग बोला नहीं जाता, लेकिन एक डॉक्यूमेंट जो ऑफिशियल है वो आपको दर्शाता है कि आप दिव्यांग या विकलांग, ठीक है। यानी कि जो भी कोई कागज़ होगा, यानी कि जो भी एक सरकारी काम होगा, उसमें आपको आपकी जो आइडेंटिटी होती है वो आपकी विकलांग या दिव्यांग जन से होती है। जैसे आप कहीं भी किसी भी ऑफिस में जाएंगे या किसी भी तरीके के कहीं रेलवे में एक जो है आप टिकट कंसेशन करेंगे या फिर आप जो है यूडीआईडी कार्ड में, ठीक है, इस तरीके की जो आपके सरकारी नौकरी होती है उनमें आपको O H P H O H V H H H M D A category, in category में बांटा हुआ है। लेकिन सर, लेकिन सरकार ने जो है आपको दिव्यांग कैटेगरी में बांटा हुआ है, ठीक है। देखिए जो जब बीजेपी सरकार बनी थी तो बीजेपी सरकार ने क्या किया था, पहले जब कांग्रेस सरकार थी तब विकलांग जो है ऑफिशियली जो नेम आता था वो विकलांग आता था, लेकिन उन्होंने क्या किया, उन्होंने विकलांग को हटा करके दिव्यांग कह दिया। उन्होंने कहा कि आपके पास विकलांग, विकलांग, विकलांग का मतलब है यानी कि एक अंग आपका कोई ना कोई वीक है, उस चीज़ को कहा गया विकलांग, यानी कि कहीं ना कहीं आप किसी अंग से कमज़ोर हो। लेकिन वहीं जब मोदी सरकार आई, बीजेपी सरकार आई, उसने कहा कि आप कमज़ोर नहीं, आप दिव्यांग हैं आपके पास, ठीक है, आपके पास औरों से एक स्पेशली अंग है, दिव्यांग है, तो इसलिए हम आपको दिव्यांग बोलेंगे, हम आपको वीक अंग यानी कि विकलांग नहीं बोलेंगे, यानी कि आपका कोई भी अंग कमज़ोर नहीं है और आप जो है दिव्य अंग हैं, दिव्य अंग आपके पास है। तो सुनकर के सभी को एक खुशी महसूस हुई, अच्छा लगा कि चलो एक सरकार ऐसी आई जिसने हमें कहा कि जो है आप दिव्यांगजन हैं, आप विकलांगजन नहीं हैं, हमारे हितों के लिए वो सरकार सोचेगी, उसने जो है हमारे लिए इतना अच्छा नाम दिया, ठीक है, औरों की तरह जो है दूसरे हमें कमज़ोर नहीं बताया, हमें एक अलग बताया, हमारे अंदर एक ताकत लेकर के आई। लेकिन देखिए अब एक कमेंट अभी आया था कि सर जो है आप अपनी वीडियो पर विकलांग लिखते हैं ज़्यादातर, आप दिव्यांग नहीं लिखते, ऐसा क्यों? मुझे मुझे जानकारी है कि दिव्यांग होते हैं, विकलांग नहीं होते, ठीक है। तो मैं कहना चाहूँगा जब सरकार ने आपको दिव्यांग बनाया तो आपको उसको रोज़गार की तरफ भी आपको अग्रसर करना चाहिए, आपको रोज़गार देना चाहिए। आप विकलांग आदमी, विकलांग सिर्फ जो है मैं आपके अंग से नहीं, आपकी सोच से भी होता है। और सोच कब है, जब पैसे नहीं होंगे तब आदमी की सोच जो है क्या होगी, कहीं ना कहीं कमज़ोर हो जाएगी, आदमी कमज़ोर पड़ जाएगा और वो वीक पड़ जाएगा, वो कमज़ोर हो जाएगा।
कमज़ोर को ही वीक बोलते हैं, उसको ही विकलांग बोलते हैं, ठीक है। तो वीक अंग ना बोल करके वीक में वीकनेस भी बोल सकते हैं, हर चीज़ में वीकनेस भी होती है। तो जब तक रोज़गार नहीं देंगे, जब तक जो है कहीं ना कहीं नौकरी नहीं देंगे अच्छी तरीके से हर चीज़ में, तो फिर वो जो है कहीं ना कहीं वीक ही रहेंगे और वो विकलांग ही रहेंगे। जब आप उनके लिए सोचोगे, उस उनके लिए कहीं ना कहीं किसी न किसी हर फील्ड में लगातार जो है रोज़गार देंगे, आप रोज़गार की के अवसर खोलेंगे और जब पैसे कमाएँगे तो फिर वो अपने आप ही दिव्य हो जाएँगे। अब आप किसी भी एक हैंडीकैप को देख लीजिएगा, मान लीजिए किसी भी हैंडीकैप को क्या किसी भी इंसान को देख लीजिए, एक गरीब है और एक अमीर है। अमीर की कोई भी जो है कमियाँ इतनी लोग नहीं देखना चाहते, ठीक है, उनकी कहीं ना कहीं अच्छाई उनको दिखती है, उनके आसपास आपके पड़ोस में होंगे या कोई भी होगा, जिधर भी आप देखेंगे लोग उनको जो है एक अच्छी उसमें ही देखेंगे, ठीक है, हर चीज़ में उनको अच्छा ही सोचेंगे और उनसे मिलने की बात करेंगे, उनसे बात करना चाहेंगे कि हम भी इनके फ्रेंड सर्कल में जाएँ, ठीक है। वहीं गरीब की तरफ देखेंगे तो लोग सोचेंगे कि अरे ये तो गरीब है, ठीक है, तो वो गरीब है तो वो कहीं ना कहीं वीक है, ठीक है। और जो कहीं अमीर है, चाहे वो हैंडीकैप हो चाहे ना भी हो, उनके बारे में हम बात करेंगे। तो सरकार से मैं कहना चाहूँगा कि आपने दिव्यांग नाम तो दे दिया, लेकिन उन्हें दिव्य बनाने की कोशिश भी कीजिए, उनको दिव्य शक्ति भी दीजिए वो, ठीक है। इस तरीके की वो लोग जो हैं कहीं ना कहीं समाज के साथ मिल सकें, समाज के साथ बैठ सकें, उनको ऐसा दिव्य बनाइएगा। सिर्फ कहने से ही नहीं होता दिव्य, ठीक है, कहीं ना कहीं आप जो है, तो मैं जितने भी मेरी वीडियोज़ देखते हैं तो मैं मान के ऐसे ही चलता हूँ कि जो पेंशन ले रहे हैं वो पेंशन कोई हज़ार दो हज़ार रुपये में वो इतने सही अमीर नहीं बन गए, ठीक है, वो कहीं ना कहीं वीक ही हैं, वो कमज़ोर हैं, तभी तो आपके पास पेंशन आ रही है। तो इस वजह से मैं उनकी लिखता हूँ विकलांगता पेंशन, उनकी दिव्यांगता पेंशन नहीं होती, वो दिव्यांगता तो नौकरी होती है, दिव्यांग नौकरी, ठीक है। नौकरी जब नौकरी आपको मिल जाएगी, जिसको मिल जाएगी, तब मैं दिव्यांग लिखना स्टार्ट कर दूंगा, ठीक है। तो इस वजह से जो है विकलांगता पेंशन ही मैं लिखता हूँ, क्योंकि पेंशन जो है वो कमज़ोर आदमियों के लिए वो दे रहे हैं, ठीक है। आप नौकरी दीजिएगा, आप दिव्यांग बनाइएगा उन्हें, उनकी पेंशन जो है वो नौकरी की सैलरी दीजिएगा, आप उनको पेंशन हज़ार रुपये दो हज़ार रुपये पेंशन मत दीजिए, ठीक है। उनको नौकरी चाहिए, नौकरी दीजिए, और हम दिव्यांग लिखना स्टार्ट कर देंगे। जो भी कहते हैं कि सर हमें पता है कि हमें जो है हम दिव्यांग हैं, विकलांग नहीं है, ठीक है। विकलांग मैं नहीं मानता हूँ आपको विकलांग, ठीक है, मैं मानता हूँ कि आप दिव्यांग बने, आप विकलांग क्यों बने। आप जो है आपके पास नौकरी हो, आपके पास सब कुछ हो, अच्छी चीज़ हो, सब कुछ हो आपके पास, आप दिव्य हो, आपकी सोच जो है इतनी मजबूत बने, आपके पास इतना पैसा हो कि आपकी जो है आप दूसरों का भी भला कर सकें, आप दिव्यांग बन सकें, आपके पास वो दिव्य शक्ति आए, आपको अपना खुद का भी भला कर सकें और आप अपना दूसरों का भी भला कर सकें, ठीक है। तो इस तरीके से जो है जब भी आप जो है इस तरह इतने मजबूत हो जाओगे, एक ए, सभी जितने भी मेरे पास जितने भी मैसेज आ जाएंगे कि सर हमारी जॉब लग गई है तो मैं जो है, या सर हमें जो है अब पेंशन की ज़रूरत नहीं है, तो मैं अपनी वीडियो पर जो है विकलांगता पेंशन हटा करके दिव्यांगता पेंशन कर दूंगा, ठीक है। जब आपको सैलरी मिल जाएगी तो मैं दिव्यांग नौकरी कर दूंगा अपनी जितनी भी वीडियो होंगी, ठीक है। तो इस वजह से जो है आप वर्ड जो भी सरकार ने आपको दिव्यांग वर्ड दिया है, उस दिव्यांग वर्ड से ही सिर्फ कुछ नहीं होता, आपको जो है सरकार को कहीं ना कहीं नौकरी देनी चाहिए, आपको दिव्य बनाना चाहिए जो है, और तभी जा कर के आप दिव्यांग कहलाएंगे। अगर आपके पास अच्छा पैसा होगा, अच्छी नौकरी होगी, अच्छी ज़िंदगी होगी, तो फिर आप जो है चाहे आपके पास कितनी भी कमी है आप दिव्यांग हो जाएंगे, ठीक है। आपके पास जो है आप एक तरह से दिव्य शक्ति कह लीजिए, मस्तिष्क भी आपका एक अंगी है, वो दिव्यांग अंगी है। आप पैसे होंगे तो फिर वो जो है आपका मजबूत हो जाएगा और आपके पास वो भी दिव्य अंग हो जाएगा, ठीक है। तो जो भी है जैसा भी होगा, जो भी जानकारी होगी, देखिए हम एक सभी इस चैनल के माध्यम से आपको जानकारी देते हैं। कोई भी किसी भी तरीके की जानकारी हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ठीक है। और साथ में हमें कमेंट करके बताए बता दीजिएगा कि आपको किस तरीके की क्या प्रॉब्लम है और क्या नहीं है। लाइव सेशन भी हम लगातार लेते रहते हैं अपना, तो जो भी होगा अब हम जब भी लाइव सेशन में आएंगे तो आपको बता देंगे। आपके जो भी डाउट्स होंगे आप पूछ सकते हैं, हमसे बातें कर सकते हैं और अपने डाउट्स जान सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।